कहावत है कि अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारना, और इसी कहावत को हम किस तरीके से मूर्त रूप देते जा रहे हैं, यही हम आज इस वीडियो में जानेंगे। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं doctor sunil baghel physiotherapist. Friends, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कहावत है कि अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारना, और इसी कहावत को हम किस तरीके से मूर्त रूप देते जा रहे हैं, यही हम आज इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो पर। वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पर मिलते रहे। फ्रेंड्स, हम और आप सभी जानते हैं कि लाइफ कितनी फास्ट हो गई है, हमें 24 घंटे भी काम करने के लिए कम पड़ रहे हैं और बहुत सारे काम पेंडिंग रह जाते हैं, और काम को कंप्लीट करने के लिए आप कई बार बॉडी का ओवर यूज कर लेते हैं। ओवर यूज के चलते कई बार आपकी बॉडी फिजिकली बहुत ज्यादा टायर्ड हो जाती है और कई बार वो काम करने से मना कर देती है, जिसके चलते आप अपने कार्य की दक्षता को बनाए रखने के लिए कई बार दवाइयों का सहारा भी लेते हैं। जैसे कि आपको सिर दर्द होता है या आपको पेट दर्द होता है या बॉडी पेन होता है, तो आप अपनी बॉडी को जल्दी या फास्ट रिकवरी के लिए पेन किलर का यूज करते हैं, जिससे होता यह है कि आप अपनी बॉडी को असिस्ट देना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे आपकी बॉडी का जो सेल्फ डिफेंसिव सिस्टम होता है वो एक्टिव नहीं हो पाता है। अपनी ब्रेन की प्रतिक्रिया के पहले ही आप मेडिसिन खाकर उसकी प्रतिक्रिया को रोक देते हैं, जिससे कि आपकी बॉडी की रेजिस्टेंस पावर वीक हो जाती है। और यही आजकल हमारे साथ हो रहा है। हम हमारी बॉडी के परफॉर्मेंस को ऑन टाइम रखने के लिए मेडिसिन का सहारा ले रहे हैं, जिसके चलते हमारा ब्रेन एक्टिव ही नहीं हो पाता है। इसी को असिस्टेंट देना कहते हैं। जैसा कि आप किसी पर्सन को असिस्टेंट प्रोवाइड करा देंगे तो वो अपना काम नहीं करेगा, बजाय उसके वो असिस्टेंट वर्क करता है। तो मेरे इस वीडियो में समझाने का सिर्फ यही मतलब है कि जब भी आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो तो अपने बॉडी को, अपने ब्रेन को रिएक्ट करने के लिए टाइम दें। इंस्टेंट आप मेडिसिन लेकर उसकी रेजिस्टेंस पावर को कम ना करें, क्योंकि जब जब आप असिस्टेंट देते हैं तो आपका रेजिस्टेंस पावर वीक होता है। अपने बॉडी के रेजिस्टेंस पावर को इंप्रूव करने के लिए आप थोड़ा कुछ समय लें, जब एक्सट्रीम लेवल पर आपकी प्रॉब्लम चली जाए तभी आप दवाइयों का सहारा लें। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स ये हेल्थ टिप्स आपको समझ में आई होगी। इसी तरीके से आप मेरे वीडियो को लाइक करते रहें ताकि मुझे और अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।